Hello friends, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम Class 5 maths का एक टॉपिक Short Division Method पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपको डिवीजन का कंप्लीट चैप्टर अपनी वीडियो में समझाया था। आज उसी से रिलेटेड एक मेथड Short Division Method मैं आपको समझाने वाली हूँ। इस टॉपिक को हम बहुत डिटेल में प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर करके समझेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आपको Class 5 का कोई और सब्जेक्ट पढ़ना हो, जैसे कि maths का कोई और चैप्टर या ईवीएस या इंग्लिश ग्रामर या कंप्यूटर साइंस, इन सभी सब्जेक्ट्स का सारा सिलेबस हमने अपने चैनल LearningNotebook पर कवर करा हुआ है। आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। Question is 54 divided by 3। तो फ्रेंड्स, अगर हम इस क्वेश्चन को लॉन्ग डिवीजन मेथड से करें तो हमें ज्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि लॉन्ग डिवीजन मेथड थोड़ा लेंदी होता है। तो जब हमें अपनी कैलकुलेशंस जल्दी करनी होती हैं तो हम यूज करते हैं Short Division Method. तो Short Division Method में हम सबसे पहले इसको ऐसे ही लिख लेंगे जैसे हम लॉन्ग डिवीजन में लिखते हैं। ऐसे लिखते हैं ना, तो हमने ऐसे ही लिख लिया। और स्टार्ट भी वैसे ही करेंगे। पहला डिजिट है 5 जो कि 3 से बड़ा है, तो हम यहीं से अपनी डिवीजन स्टार्ट कर देंगे। 3 1 जा 3। तो देखिए जो 1 है, 1 को यहां हम ऊपर लिख लेंगे और अब हम करेंगे 5 minus 3 which is equals to 2। तो 2 को इधर लिख लेंगे हम। देखिए Short Division Method में फ्रेंड्स आपको कुछ कैलकुलेशंस अपने मन में ही करनी होती हैं और ये चीज जब आप प्रैक्टिस करते जाते हैं Short Division Method की तो बहुत आसान लगने लग जाएंगी। तो यहाँ पे जब हमने 5 माइनस 3 करा तो हमें मिला 2। अब क्या बन गया नंबर? अब हमें डिवाइड करना है 24 को 3 से। 2 4 ये है ना, यहाँ पे अब हमें 24 को 3 से डिवाइड करना है। हमें पता है 3 into eight equals to 24, so it means 24 minus 24 equals to 0। तो जो हमारा रिमाइंडर है वो 0 आ गया है। तो यहाँ पे हमने रिमाइंडर लिख दिया और ऊपर ये जो है ये हमारा है quotient विच इज 18। तो ये होता है friends Short Division Method. Let's do next question. 675 divided by 5। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे लिख लेंगे। अब स्टार्ट करेंगे, पहले डिजिट को देखते हैं। पहला डिजिट है 6 जो कि हमारे डिवाइजर 5 से बड़ा है, तो हम अपनी डिवीजन यहीं से स्टार्ट कर देंगे। 5 into 1 equals to 5, so 6 minus 5 equals to 1। तो यहाँ पे ये जो माइनस करके 1 आया है हमने यहाँ लिख लिया है और ऊपर 5 इंटू 1 जो करा था वो क्वेश्चन का ऊपर हमने 1 लिख लिया है। अब नंबर क्या है, 1 और 7, यानी 17 को हमें डिवाइड करना है 5 से।
Five into three equals to fifteen, तो थ्री ऊपर लिख लेंगे, then seventeen minus fifteen equals to two, तो टू जो बचा वो यहाँ पे लिख लिया। अब नंबर क्या बन गया? Two five twenty five. Now we have to divide twenty five by five. We know five into five equals to twenty five, तो फाइव ऊपर लिख लिया क्वोशेंट में और twenty five minus twenty five equals to zero, तो रिमाइंडर क्या है अपना? जीरो, राइट, क्योंकि कोई और डिजिट तो बचा ही नहीं अब आगे, तो हमारा रिमाइंडर है जीरो। और क्वेश्चन क्या है? 135। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हम Short Division Method यूज कर रहे हैं, कुछ कैलकुलेशंस अपने मन में ही कर रहे हैं, तो हम कितनी जल्दी से डिवीजन कर लेते हैं। यही क्वेश्चन को अगर आप लॉन्ग डिवीजन से करेंगे तो आपको टाइम लगेगा, तो इसलिए Short Division Method यूज करना चाहिए अगर हमें अपनी कैलकुलेशंस फास्ट करनी है। Next question is 902 divided by 2। अब हमें इस नंबर को डिवाइड करना है 2 से, तो सबसे पहले हम इसको लिख लेते हैं ऐसे। अब देखते हैं पहला डिजिट क्या है। पहला डिजिट है 9, जो कि डिवाइजर 2 से बड़ा है, तो यानी हम अपनी डिवीजन यहीं से स्टार्ट कर देंगे। 2 into four equals to eight, right, 2 की टेबल में 8 आता है 4 पर, तो 4 हमने ऊपर लिख दिया है। और अब हम करेंगे minus nine minus eight equals to one, तो 1 हमने इधर लिख लिया ऐसे। अब हमारा क्या नंबर बना? अब बना 10, 1 0, ये 10 बन गया। अब हमें 10 को डिवाइड करना है 2 से, हमें पता है 2 की टेबल पर 5 पर आता है 10, सो 5 ऊपर लिख लेंगे हम और अब माइनस करेंगे 10 माइनस 10 इक्वल्स टू 0, ठीक है। अब हमारे पास कोई डिजिट नहीं बचा है माइनस करके, तो अब इधर क्या बच गया? इधर इधर बचा है 2, which is 2 into one equals to two, तो हम ऊपर 1 लिख लेंगे और 2 माइनस 2 इक्वल्स टू 0, यानी रिमाइंडर हमारा अब बच गया है 0। और क्वेश्चन क्या है? 451। तो फ्रेंड्स, इस Short Division Method के लिए एक तो आपको जो टेबल्स है ना वो टिप्स पे होने चाहिए। जितनी जल्दी आपको टेबल्स याद आएंगे उतनी जल्दी आप अपनी ये मेथड यूज कर सकते हैं। Let's see next question, 749 divided by 7। तो यहाँ पर हम पहले इसको ऐसे लिख लेंगे। अब देखते हैं पहला डिजिट कौन सा है अपना। पहला डिजिट है 7, जो कि डिवाइड होगा 7 से। तो आइए स्टार्ट करते हैं डिवीजन। 7 into one equals to seven, तो 1 हमने ऊपर लिख लिया, अब हम माइनस कर लेंगे। 7 माइनस सेवन इक्वल्स टू 0, ठीक है। अब मेरे पास नेक्स्ट डिजिट क्या है? 4। पर फ्रेंड्स 4 तो 7 से, जो डिवाइजर है हमारा 7, उससे छोटा है।
तो यहाँ पर ऐसे डिवीज़न कंटिन्यू नहीं हो सकती। हमें डिवीज़न कंटिन्यू करने के लिए सेवन या सेवन से बड़ा नंबर चाहिए होगा। वो कैसे बनेगा? जब हम नेक्स्ट डिजिट नाइन को इसमें क्लब कर देंगे, जब हम 49 को कंसीडर करेंगे। पर फ्रेंड्स हम ऐसे 49 को कंसीडर नहीं कर सकते, हमें पहले ऊपर क्वोशंट में ज़ीरो लिखना पड़ेगा। जब हमने यहाँ पे ज़ीरो लिख लिया, अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि अब हम डिवाइड करेंगे 49 को 7 से। अगर आप ऊपर ज़ीरो नहीं लिखेंगे और पहले ही 49 को 7 से कर देंगे तो वो गलत होगा, आपका आंसर गलत आएगा। तो जब भी ऐसा होता है कि बीच में आपकी डिवीज़न नहीं हो पा रही है कंटिन्यू क्योंकि डिजिट छोटा है तो आपको ऊपर पहले ज़ीरो लिखना पड़ेगा और फिर अपनी डिवीज़न कंटिन्यू करनी पड़ेगी। Now let's divide 49 by 7. We know 7 into seven equals to 49. तो 7 ऊपर लिख देंगे और 49 minus forty nine equals to zero यानी रिमाइंडर हमारा आ गया है ज़ीरो और क्वोशंट है 107 तो इस पॉइंट को फ्रेंड्स ध्यान रखिए, ये जो क्वेश्चन है, ये अलग डिफरेंट क्वेश्चन मैंने जानबूझकर डाला है, ये इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से। आइए फ्रेंड्स अब इसी तरह एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं। 197 डिवाइडेड बाय 3 तो इसको हम पहले ही ऐसे लिख लेंगे। अब देखिए, जो पहला डिजिट है, यहाँ पर पहला डिजिट है वन जो कि थ्री से छोटा है। तो यानी हम अपनी डिवीज़न स्टार्ट नहीं कर सकते। तो इसके लिए अब हमें क्या करना पड़ेगा? हमें नेक्स्ट डिजिट को भी कंसीडर करना पड़ेगा। यानी हमें नंबर लेना पड़ेगा 19 पर मैंने अभी आपको बताया था कि जब हमें ऐसे नेक्स्ट डिजिट को साथ में इंक्लूड करना होता है तो हम ऊपर क्वोशंट में ज़ीरो डालते हैं। अब क्योंकि यहाँ पे हमें डिवीज़न अभी स्टार्ट ही करनी है, डिजिट जो ऊपर ज़ीरो डलेगा वो पहला डिजिट होगा तो उसको चाहे हम लिखें या ना लिखें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आइए अपनी डिवीज़न अब स्टार्ट करते हैं 19 divided by three we know 3 into six equals to eighteen तो ऊपर हम 6 लिख लेंगे और नीचे हम माइनस करेंगे 19 minus eighteen which is equals to one तो ये वन मैंने यहाँ ऊपर इधर लिख लिया। अब हमें डिवाइड करना है 17 को 3 से। 1 7 17 है ना ये? इसको 3 से करेंगे। 3 into five equals to fifteen तो 5 ऊपर लिख लेंगे क्वेश्चन में और फिर हम करेंगे 17 minus fifteen which is equals to two तो यहाँ पे रिमाइंडर क्या है? 2 और क्वोशंट क्या है? 65 ठीक है? और देखिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन में हमारे पास रिमाइंडर भी आया है। अभी तक हमने जितने क्वेश्चंस करे थे उनमें रिमाइंडर ज़ीरो था, पर यहाँ पे हमारे पास रिमाइंडर टू आया है। तो ठीक है, इस क्वेश्चन में दो अलग चीज़ें हमने करी हैं। एक तो डिवीज़न हमें दो डिजिट से स्टार्ट करनी पड़ी थी और इसके आखिरी में हमें रिमाइंडर भी मिला है। आइए अब ऐसे ही और क्वेश्चंस करते हैं जिसमें हमारे पास रिमाइंडर आएगा।
Question is 2781 divided by 6. अब हमें इस चार डिजिट के नंबर को 6 से डिवाइड करना है। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे लिख लेंगे। अब देखते हैं पहला डिजिट है 2 जो कि 6 से छोटा है, तो हम अपनी डिवीजन नहीं स्टार्ट कर सकते। तो हम क्या करेंगे, हम नेक्स्ट डिजिट को क्लब करेंगे। हम करेंगे 27 को डिवाइड 6 से, ठीक है। तो इसके लिए मैंने आपको बताया था अभी कि आप चाहे जीरो, क्योंकि पहला डिजिट जीरो होगा तो लिखे ना लिखे वो फर्क नहीं पड़ता। We know six into four equals to twenty four, तो 4 ऊपर लिख लिया और फिर हम करेंगे 27 minus twenty four which is equals to 3। तो 3 मैंने इधर लिख लिया है। अब मेरे पास नंबर क्या बन गया, 3 8 38। मेरे को 38 को डिवाइड करना है 6 से। 6 into six equals to thirty six, तो 6 ऊपर लिख लिया और नीचे मैं माइनस करूंगी 38 minus thirty six which is equals to 2। अब 2 मैंने इधर लिख लिया है, ठीक है। अब मेरे पास क्या नंबर बना, 2 1 21 को डिवाइड करना है अब 6 से। हमें पता है 6 थ्री जा 18, तो 3 ऊपर और 18 को माइनस करेंगे, 21 minus eighteen which is equals to 3। तो यहाँ पे जो ये 3 है, अब ये है हमारा रिमाइंडर, क्योंकि ऊपर कोई और डिजिट नहीं बचा है, ठीक है। तो 3 हमारा रिमाइंडर है और क्वोशंट क्या है, क्वोशंट है 463। Let's see the next question. 4378 to be divided by 4. तो देखिए इसका पहला डिजिट क्या है, पहला डिजिट है 4, तो यानी ये 4 से डिवाइड होगा। So let's start with the division. 4 into one equals to 4, तो ऊपर हमने 1 लिख दिया। अब हम माइनस करेंगे, 4 माइनस 4 इज 0, ठीक है। अब 0 आया है तो नेक्स्ट डिजिट क्या है इधर, 3, जो कि हमारे डिवाइजर 4 से छोटा है। तो मैं यहाँ पे डिवीजन ऐसे नहीं कर सकती, तो इसके लिए मैं क्या करूंगी, मेरे को नेक्स्ट डिजिट इसके साथ करना पड़ेगा 7। पर उस 7 को इस 3 के साथ क्लब करने के लिए पहले हमें क्वोशंट में क्या लगाना पड़ेगा, यस 0। अब हम कर सकते हैं 37 को डिवाइड 4 से। We know 4 into nine equals to thirty six, तो ऊपर हम 9 लिखेंगे और नीचे हम 36 को सब्ट्रैक्ट करेंगे। 37 minus thirty six equals to 1, तो 1 मैंने यहां लिख लिया। अब हम डिवाइड करेंगे 1 8 18 को 4 से। 4 इंटू फोर इज 16, तो 4 ऊपर क्वेश्चन में लिख लेंगे और 16 माइनस करेंगे, 18 minus 16 is 2, so remainder here is 2 and quotient is 1094। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने आपको खूब सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दिए हैं Short Division Method से, एंड I am sure अब आपको ये मेथड अच्छे से आ गया है।